गौर्ड रेस का ताला लगा हुआ है इसकी बुद्धी को? मनुष्यों की बुद्धी को. कौन्चे मनुष्य? बाहर की दुनिया के. बाहर की दुनिया के तो मनुष्य हैं भी नहीं. वो तो ना मनु को जानते हैं और ना अपने को समझते हैं मनु की अउलाद. तो ब्राह्मन जो ब्रहमनों की दुनिया के मनु की अवलाद मनुष्य हैं, उनकी बुद्धी को गड़ रेस का ताला लगा। गाड और उसकी रेजिद किरने ग्या बत होगी भगवान की जो ज्ञान की किरने होंगी उनसे बुद्धी को ताला लगेगा कि खुलेगा ताला तो खुलना चाहिए ताला क्यों लग्या है भगवान का ज्ञान को इस साधरन ज्ञान नहीं है भगवान का आदेश को हो ज्ञान को हो डारेक्शन को हो ये साधान मनुश्यों की तरह डारेक्शन नहीं है वो जो नाटक के डिरेक्टर होते हैं उनकी बात मानो ना मानो कोई अंतर नहीं पड़ता लेकिन ये डिरेक्टर तो ऐसा है कि जो डिरेक्शन देता है वो मानना ही पड़े अगर नहीं मानते हैं बाप के बच्चे अपने को कहते हैं बड़े भकुर से कि हम किसकी अलाद हैं, हम God father की अलाद हैं, हमको परमातमा बाप मिला हुआ है, और उसके direction को नहीं मानते हैं, बाप कहते हैं, तुम पर सो गुना बोज करता हैं, बेसिक नालिज में सो गुना बोज, और advanced नालिज में आने के बाद हजार गुना बोज और जो तो God race का ताला क्यों लगता है God परमात्मा की ज्यान की किरणों का ताला क्यों लग जाता है वुद्धी को क्योंकि परमात्मा की दी हुई मतपर अगर नहीं चलते है और दुनिया से ये अंजाम करते हैं कि हमको परमातमा पाप मिला हुआ है तो देखने वाले क्या समझेगे कि इनको भगवान मिला हुआ है भगवान मिला हुआ है और खुद भगवान की बात को नहीं मानते तो उनकी बुद्धी का ताला बंद हो जाता है ऐसा स्काला लगता है जो एकदम पत्फर बुद्धी बन जाते है इसी तो अच्छा भगवान को न पैचाना होता है न भगवान के बने होती तो अच्छा था